और दार गौरेला पेंडरा मरवाही में खाद विभाग की बड़ी कारवाई हुए है बड़ी मात्रा बें धान समेत दू ट्रक को सील कर दिया है बिना आदेश खुली जगए में 7800 बोरी धान रखा गया था श्री साइन एक ग्रो कस्टम मेलिंग ने खुली जगए में धान स्वाप किया हुआ था और जगए कम होने का हवारा देकर खुली जगए पर ये धान रखा हुआ है रवाई थाना शुत्र के लरकेरी में खुली जगए पर ये धान रखा गया था श्री साइअ एग्रो कस्टम मिलिंग ने खुली जगह में बता जा राय की धान रख रक था इस पर ख़द विभगने कारवाई की है तो कबर पर दाज जन जानकारी के साथ हमारे समवाता गौरब जुड़ रहे हैं गौरब खाद विखाग की बड़ी का रवाई बिना किसी पर्मीशन के हां पर बड़ी संख्या में धान स्टॉक किया गया था क्या को जानकारी और निकल कर सामने आ रही है देखी ये किस्टम मीलिंग नियोगों का ये घोर उलंगन है सबसे पहले बताना चाहूंगा आप बिना किसी सुचना को बिना किसी खाद विखाग या संबंदित विखाग को सुचना दिए आप इतनी बड़ी मात्रा में धान का पिस्ताफ नहीं कर सकते हैं अगर आपको भंडारण के लिए अगर कोई जगह अगर चाहिए तो आपको खाद विखाग से पकायदा इसकी परमिशन लेनी होती है पकायदा इस संदर में आपको उनको एक लेटर जारी करना होता है तो कहीं न कहीं ये खाल मेल के संदर में इस प्रकण को देखा जा रहा है अब इस पर चुपकी कारवाही हो गई है खाद विभाग और राजस विभाग ने ये कारवाही की है और लगबक 78 सो बोरिया और तो ट्रक इस पर जो है जब किये हुए है और आगे की कारवाही के कारवाही के लिए लेकिन ये निमो का खुरू लंकर है ऐसा नहीं होना चाहिए चलिए बहुत शुक्रिया गौरव आपका इस एहम जानकारी के लिए